27 जन्वरी 2030 विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ कि मैं हर उस अच्छे काम के लिए तयार हूँ जो पर्मिश्वर ने मेरे लिए योजना बनाई है मैं सृष्टी के निर्माता द्वारा अभिशिक्त और सर्शक्त हूँ हर बंधन, हर सीमा उससे तूट रही है मैं ईश्वर से पैदा हुआ हूँ इसलिए मैं दुनिया पर विज़य प्राप्त करता हूँ और यह वो जीत है जिसने दुनिया को जीत लिया है मेरा विश्वास मैं उंचा उठता हूँ, हर बाधा को पार करता हूँ और जीत का अनुभा करता हूँ जैसे पहले कभी नहीं हुआ यह मेरे चमतने का समय है यह मेरी घोशना है दिव्यस्वास की स्विकारोक्ती परमेश्वर के अच्चूक पचन ने मुझे विश्राम, शक्ती और प्रभुत्य के स्थान पर ला दिया है अलौक एक आशिर्वात, दिव्यस्वास्तिय और सम्रदी बहुतायत में मेरी है मैं दर्द, बिमारी, रोग और दुरबलता से अभैद्य हूँ, आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा ईश्व के नाम में मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं ईश्वर का प्रिय हूँ मैं ईश्वर और मानोजाती का कृपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ ना कि जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल भीज हूँ मैं अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दरबार में ताड के पेड़ की तरह फलता फूलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्पन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुढ़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूँगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वो ईशु के नाम में सम्रिद होता है चीजे हमेश्या मेरे लिए ईशु के नाम में काम कर रही है मैं मसी ईशु में हर आध्यात्मिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौत एक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता है इश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूं मैं अपने मनुभाव से बात करता हूं कि परिपूर्ण बनो मसी के मनुभाव की तरह और मैं तुम्हे परमेश्वर के वचन से संड्रे कित होने की आग्या देता हूँ मैं अपने स्न्यायू और नसो से जीवन बोलता हूँ मैं अपने मास पेशियो और स्न्यायू बंधन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडो और उतकों के समानी वेंटिलेशन और परव्यूशन अनपाद बनाये रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किड्नी, लिवर और अगनाशय को पूर्णता बोलता हूँ मेरे खुन की हर कोशिका में जीवन है, मेरी हड़ियां, जोड़ और काटेलेश, संड्रेकित, मजबूत और डृढ है मेरे पूरे उपरी और निशले अंग उतक्रिष्ट रूप से कारी करते हैं, मेरी आंखें सपश्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवचा एक नवजाच शिशू और इश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रोम कस गए है मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आगया देता हूँ और जहां वृद्धी की आवश्यक्ता होती है और रख्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हॉर्मोन और निरोकेमिकल ट्रांस्मिटर एक दुसरे के साथ पूर्ण सामन्यस में है और अपने कारियों को समानी रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंद्र निगले गए सभी खादी पतार्थों को पचाने, आउशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चया पचय अप्शिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सर्जित होते है मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितिल्था, गपशप, आलसिय, अधिक नींद, सुस्ती और भादिखारी खरीदारी में सभी प्रकार के व्यस्नों द्वीद आतुमान को कैदी करता हूँ और मसी की आगे कारिता में लेता हूँ, जैसा ईश्व, वैसा ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे जीवन और चंगाई है इसलिए खादिय पतार्दों, धूल, जानवरों, आदिय अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजन तंत्र परियाप्त मात्रा में और अच्छी गतिशिल्टा वाले शुक्राणूओं का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजन तंत्र समय परंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जन्म तक भून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर रंग, हर कोशी का पूर्णता में कारी करता है जिसके लिए ईश्वर ने इसे कारी करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विकृती को एश्युक के नाम पर मना करता हूँ आमिन मेरा संपूर्ण मानव शरीर रचना विज्ञान, चहय पचय और शरीर क्रिया विज्ञान मजी इश्चु में परिपूर्ण है, महिमा, आलिलुया, आमिल पिता ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है, मैं जानता हूं